दूध कलेक्शन सेंटर कैसे स्टार्ट करें और कैसे अच्छी इनकम करें, जानिए वीडियो में। दोस्तों, जितने रुपए का दूध का कारोबार होता है उतना कारोबार तो अनाज और दालों को मिलाकर होता है। तो अगर आप भी दूध डेयरी से जुड़े business करना चाहते हैं तो ये अच्छा फैसला है। इस सेक्टर में प्राइवेट और कोऑपरेटिव दोनों ही काम कर रहे हैं। डेयरी सेक्टर में कई तरह से काम किया जा सकता है। वैसे तो अगर एग्जांपल के लिए देखें, जैसे कि डेयरी प्रोडक्ट्स का business कर सकते हैं या फिर गाँव भैंस पाल कर, गाय भैंस पाल कर आप जो हैं दूध सप्लाई करके अच्छा पैसा कमा सकते हैं। पर अगर गाय भैंस नहीं पालना चाहते पर डेयरी business स्टार्ट करना चाहते हैं तो इस स्थिति में आप दूध कलेक्शन सेंटर खोल सकते हैं और दूध कंपनीज को दूध सप्लाई करके पैसे कमा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि इस business को कैसे किया जा सकता है। तो देखिए, हर अगर देखा जाए कि आपको इस business को करना है तो शुरुआत कहाँ से करनी है, तो ये ऐसे शुरुआत करना है कि आप जिस भी गांव में रहते हैं, जहां पे आप रहते हैं, वहां से आप शुरू करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले एक जगह चाहिए होगा जहां पे आप दूध कलेक्शन सेंटर खोलेंगे। फिर अपने गांव के साथ-साथ आपको दूसरे आसपास के जो भी गांव हैं आपको वहां जाना है और वहां भी आपको दूध इकट्ठा करने के लिए जो लोग पशुपालक हैं, जो गाय भैंस पालते हैं, तो उन लोगों से आपको मिलना है। उन सभी लोगों से, अपने गांव के भी और आसपास के गांव के भी सभी लोगों से जो पशुपालक हैं, ऐसे लोगों से मिलकर आपको बात करना है, उनको बताना है कि जो है आपका टाई अप दूध कंपनी से है तो आप उनसे दूध खरीदेंगे और आगे दूध कंपनी को माल सप्लाई करेंगे। तो उनको उनका फ़ायदा आपको बताना है। और जहाँ तक मैं अगर बोलूँ तो मुझे पता है कि अगर आप लोगों को अच्छे से कन्विंस कर सकते हैं, अगर अच्छे से समझा सकते हैं, तो ज़्यादातर लोग जो हैं, जो भी पशुपालक हैं, जो भी गाय भैंस पाल कर रखे हैं और वो दूध वूध बेचते हैं, तो वो आपसे टाई अप हो जाएंगे और आपको हमेशा आपको वो दूध देंगे। तो इस तरह से आप उनसे दूध कलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद आगे आप दूध कंपनी जो है उसके प्लांट तक इसको भेज दीजिए। आपको करना कुछ नहीं है, कंपनी की गाड़ी आती है, वो खुद से सारा दूध लेकर अपने प्लांट पे ले जाती है। तो आपको बस इतना करना है कि जो भी पशुपालक वगैरह है आपके गांव में, आसपास के गांव में, सबसे कांटेक्ट कीजिए, सबसे टाई अप कीजिए और उनसे दूध आप खरीद के आप लेकर अपने दूध कलेक्शन सेंटर पर रखिए और फिर वहाँ से दूध कंपनी की गाड़ी आएगी जो लेकर चली जाएगी। ठीक है, तो ये बहुत ही सिंपल सा सिस्टम है, सिंपल सा फॉर्मूला है काम को करने का। अब ये है कि ज़्यादातर अगर इसमें कुछ और भी काम है जो आपको ध्यान देने पड़ते हैं, जैसे कि अगर देखें कि दूध के फैट को आपको वहाँ पर जांच करके अलग-अलग कंटेनर में स्टोर करना होता है और फिर दूध कंपनी को भेजना होता है। मतलब सभी दूध को एक साथ मिलाकर ऐसे आप नहीं कर सकते। वो दूध का जो फैट है उसको जांच करने के बाद उसको अलग-अलग कंटेनर में स्टोर करना है, फिर उसको अलग-अलग तरीके से आपको दूध कंपनी को भेजना है।
देखिए, कैसे कर सकते हैं इसकी शुरुआत, अगर इसकी बात करें तो इसके लिए ज़्यादा पैसे की इन्वेस्टमेंट भी आपको ज़रूरत नहीं है। बस पहले किसी कंपनी से आप जाइए और कॉन्ट्रैक्ट साइन करके टाई अप हो जाइए, उनसे जुड़ जाइए। उसके बाद आप घर घर दूध इकट्ठा करने के लिए, कंपनी को देने के लिए आप जो भी पशुपालक हैं उनके घर घर जाइए, उनसे आप जो है कांटेक्ट करके उनसे टाई अप हो जाइए और उसके बाद उनसे दूध लेके आगे कंपनी को दूध भेज दीजिए। ये सिंपल सा है। अभी ये भी है कि कंपनी जो ही रेट पे तय करेगी आपको पैसे देने का, उस रेट के हिसाब से आपको फिर पेमेंट मिलेगा। तो ये भी जान लेते हैं कि कैसे तय होता है ये पेमेंट। तो देखिए, दूध का रेट जो है वो इस हिसाब से होता है कि दूध में मौजूद जो फैट होता है और एस एन एफ यानी कि सॉलिड्स नॉट फैट के आधार पर दूध का जो दाम है वो तय होता है। कोऑपरेटिव यानी कि जो संघ होता है वो दूध के जो दाम है वो तय करती है। और जैसे कि अगर देखें तो 6.5% फैट पे और 9.5% एस एन एफ का तय होता है। ठीक है, तो इस हिसाब से जो है आपको रेट मिलता है दूध का। अब इसके बाद है कि जिस मात्रा में फ़ैट कम होता जाता है उसी तरह से कीमत जो है वो घटती भी जाती है। तो अगर इन्वेस्टमेंट और प्रॉफिट को अगर आंकड़ों में समझें तो लाख डेढ़ लाख के अंदर आपका इन्वेस्टमेंट करके आप अच्छे तरह से आप जो है इसकी शुरू शुरुआत कर सकते हैं दूध कलेक्शन सेंटर की। और मंथली इनकम की अगर बात करें तो नहीं भी तो शुरुआत में एकदम कम से भी देखें तो तीस, चालीस, पचास हज़ार की शुरुआत आपकी इनकम होनी शुरू हो जाती है। फिर धीरे धीरे तो आप जितना ज़्यादा जो है कलेक्शन करते हैं और जितना ज़्यादा कंपनी को भेजते हैं तो उस हिसाब से आपका इनकम भी बढ़ता चला जाता है। तो बहुत ही सिंपल सा business है, गांव देहात में करने वाला business है और बहुत ही ईज़िली इस पे लोग इस business को करके आगे बढ़ रहे हैं। तो अगर आप भी करना चाहते हैं तो बिल्कुल करिए, बहुत ही अच्छा ऑप्शन है इनकम करने का।